अजमेर में चोरों के हौसले बुलंद होते जा रहे हैं। कृष्णगंज थाना क्षेत्र के कोटड़ा क्षेत्र में घर में मौजूद परिवार की मौजूदगी के बावजूद भी अज्ञात बदमाशों ने सोने कमरे की खिड़की की ग्रिल निकालकर अंदर प्रवेश किया और अलमारी से हजारों की नकदी व चांदी के जेवरात के साथ घड़ियां व अन्य सामान लेकर फरार हो गए। इसकी जानकारी जब सुबह परिवार उठा तो उन्हें लगी, जिसकी शिकायत कृष्णगंज थाने में दर्ज कराई गई है। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। पीड़ित अमित ने बताया कि उनका परिवार शादी में गया था और कुछ लोग घर पर ही रुके हुए थे। देर रात को जब वह घर आए तो वह एक कमरे में सो गए। इस बीच रात को अज्ञात बदमाशों ने खिड़की की ग्रिल निकालकर चोरी की वारदात को अंजाम दिया और घर में रखे नकदी के साथ ही चांदी के जेवर व घड़ियों के साथ अन्य सामान लेकर फरार हो गए। पुलिस को इस मामले में शिकायत दी गई है। पुलिस मामले की तफ्तीश में जुटी है।
हुई है।
हाँ सर, हम तीन चार लोग तो घर पे ही थे और बाकी सारे मेंबर जो हैं चौदह तारीख को आए, वो शादी में गए हुए थे दो दिन पहले ही। और जब चौदह तारीख को आए, हम सो गए, हम सोए नहीं थे दो बजे तक। तो दो बजे के बाद जब हम सब सोए, इनके आने के बाद बाहर से जो शादी में गए थे, उसके बाद ये घटनाक्रम हुआ है। और चोर जो भी आए वो खिड़की का जो ग्रिल है उसको उन्होंने निकाला, उसको काटा नहीं, उनको निकाला, संभल से उसके पेच ढीले करके उसको निकाला और उसके थ्रू अंदर प्रवेश किया उन्होंने घर में। और जहाँ हम सोए हुए थे वहाँ पर तो नहीं आए वो जिन कमरों में, लेकिन जहाँ खाली थे कमरे और थोड़ा सा क्या है कि उसमें अलमारियाँ जो थी, दो अलमारियाँ गोदरेज की, उसमें से उन्होंने सामान लिया। और सामानों में एक तो कैश था कुछ और दस एक हज़ार का कैश था।
क्या क्या था सामान में?
इसके अलावा चांदी के पायजेब थे और चांदी की सिंदूर की डिबिया थी, घड़ियाँ थी कुछ, दो चार पाँच घड़ियाँ थी और इस तरह से चांदी के आइटम थे। लगभग टोटल मिला के लगभग चालीस से ऊपर का सामान जो है, सामान सहित, कैश और सामान सहित ये अपना गए।
रिपोर्ट दी है आपने?
हाँ, रिपोर्ट हमने इसकी उसी दिन क्रिश्चियनगंज थाने में दे दी थी और उन्होंने रिपोर्ट एफआईआर करा ली है इसकी।
किसी
और मैं Amit Dhotiya, son of doctor N C Dhotiya, Kotda से।
आपका नाम? ठीक।